अब कोई भी बयान इससे अलग हटकर नहीं होगा इनका। इससे अलग हटकर ये बयान करेंगे तो हम इनकी ईंट उखाड़ के ले जाएंगे, फिर चाहे वो पचास पैसे की बिके।
नौ तारीख को हरीश रावत जी करने वाले थे, आठ तारीख को आपने एक दिन पहले कर दिया अचानक।
मैंने विधानसभा में भी इसके संबंध में वार्तालाप किया था, गन्ना मंत्री जी से मुलाकात की थी। आप शायद उससे अवगत नहीं है, इसलिए मैं आपको अवगत करा रहा हूँ।
जब विधानसभा के चुनाव नहीं हुए थे तब पर भी हरीश रावत जी ने पद यात्रा की थी गन्ना मिल के भुगतान के लिए।
मगर एक जानकारी नहीं, लेकिन जो राजनीति कर रहे हैं, जो नौटंकी बाज हैं, जिन लोगों ने Haridwar जनपद के किसानों को सिर्फ ठगा है, ठीक है, वो एक कहावत है ना, बहुत देर कर दी हजूर आते आते।
आपकी पार्टी के जो दो विधायक हैं वो भी आपसे उतने खुश नजर नहीं आ रहे हैं, आपके कार्यक्रमों में नजर नहीं आए। आपके कार्यक्रम का मतलब मैं बसपा के कार्यक्रमों कार्यक्रमों की बात कर रहा हूँ।
देखिए, पहली बात तो ये है कि बसपा के विधायक बसपा के कार्यक्रम में नहीं शामिल हो रहे, इसके संबंध में बसपा आपको बताएगी।
नहीं तो बसपा के नेता भी हैं पीछे सर। तो मैं चौधरी राजेंद्र सिंह ने छोड़ छोड़ दी है और वो बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं, जबकि आपके साथ वो नजर आ रहे थे।
शायद कुछ जांचें थी या कुछ ऐसे मसले थे जिन पर कोई बड़ी कार्रवाई होने वाली थी, तो ये तो कल्चर है। जब किसी की कमर तोड़नी हो उसके खिलाफ जांच खोल दो, उसके खिलाफ मुहिम चला दो, तो आप भी जानते हो क्या होता है।
लेकिन लेकिन जब लोकसभा का चुनाव हो, विधायक नाराज होने लगे तो आपको छोटी बात लगती है। अरे आपके पास दो ही सीट बची, दो ही सीट है पूरे Haridwar में, और दो ही सीट के जो नेता हैं, दो दो नेता, वो खुद नाराज होते चले जा रहे हैं।
देखिए, अभी ये बात पार्टी के पटल पर नहीं आई है, जो आप लोग मीडिया के माध्यम से
पार्टी के पटल पर तो आ चुकी है, लोगों को तो पता होगा। सबसे पहली चीज, क्योंकि ये धरना धरना प्रदर्शन धरना प्रदर्शन तो बार बार होते रहते हैं। मैं कह रहा हूँ कि आज का क्या आश्वासन मिला, क्या रिजल्ट मिला,
आप तो पढ़े लिखे हो और अंग्रेजी भी पढ़ लेते हो अखिलेश। ये ये ले,
क्या डिस्कशन हुआ? क्योंकि बाकी लोगों से मैंने चर्चा की, सब अलग अलग अपनी अपनी राय रख रहे थे। मैं कह रहा हूँ क्या क्या निष्कर्ष निकला?
लिखित में प्रशासन से लिया गया। और सबसे बड़ी बात अखिलेश, पहली बार ऐसा हुआ है कि बंद कमरे में, एसी कमरे में वार्तालाप नहीं हुआ, सार्वजनिक किसानों के बीच में मिल मैनेजमेंट के साथ बात की गई और मिल मैनेजमेंट द्वारा घोषणा कराई गई। चालीस से पचास करोड़ रुपया जो भूमि अधिग्रहण का इनका आना है, दो हज़ार बीस में इनकी भूमि अधिग्रहण हो गई, अधिग्रहण हो गया था, वो किसानों को दिया जाएगा। ढाई करोड़ रुपए का भुगतान अगले एक हफ्ते के अंदर किया जाएगा। तीस करोड़ रुपया जो पच्चीस से तीस करोड़ रुपया जो भूमि को बेच के आएगा, जो यहाँ पे इनके सामने है, उस भूमि का ये लगभग पिचहत्तर से अस्सी करोड़ रुपया किसानों के लिए हमने संरक्षित सुरक्षित करा दिया है कि ये भाग जाएं या ये कुछ भी करें, ये पैसा सुरक्षित रहेगा, इनसे हम ले लेंगे।
अच्छा, अभी अभी मतलब पचास करोड़ रुपए और बच रहे हैं इस हिसाब से।
नहीं, पचास नहीं, एक सौ छह करोड़ रुपए बकाया है। एक सौ छह। देखिए, मैं Haridwar जनपद के किसानों तक सीमित हूँ।
मैं पहले चाहता हूँ पहले मेरे किसान का पैसा जाए, उसके बाद हरियाणा पंजाब कहीं का भी हो, मुझे मेरे लिए वो प्राथमिकता बात की है। पहले मेरी प्राथमिकता मेरा किसान, जो मेरे जनपद का किसान है, क्योंकि जब घर में आग लगती है तो पहले अपना घर की आग बुझाई जाती है, बाद में पड़ोसी की बुझाती
ऑलरेडी इस मिल पर बहुत लोन चल रहा है, छाँव में भी आ सकते हैं, बहुत, हाँ बहुत से लोन चल रहे हैं।
है। नहीं नहीं नहीं, कोई दिक्कत नहीं है,
तो आपको लगता है कि इनके पास इतनी, सबसे पहले वो अपने लोन को चुकाने की कोशिश करेंगे या या किसानों का जो है भुगतान करेंगे?
इसीलिए लिखित में लिया गया है। और, और मजे की बात यह है कि इसके संबंध में यही चीज़ डीएम साहब को भी ये अवगत करा रहे हैं और यही चीज़ हाई कोर्ट में भी जा रही है। हाँ, यही संबंध कि अब कोई भी बयान इससे अलग हटकर नहीं होगा इनका। इससे अलग हटकर ये बयान करेंगे तो हम इनकी ईंट उखाड़ के ले जाएंगे, फिर चाहे वो पचास पैसे की बिके।
अच्छा, मेरा एक सवाल था कि चूंकि नौ तारीख को हरीश रावत जी करने वाले थे, आठ तारीख को आपने एक, एक दिन पहले कर दिया अचानक।
देखिए, मेरे वरिष्ठ हैं, मेरे बड़े भाई जैसे हैं, तो आ, मैंने तो वही किया जो मुझे लगता है मुझे करना चाहिए था। और किसानों की आवाज़ मैं अब से नहीं उठा रहा, मैंने विधानसभा में आ, भी इसके संबंध में वार्तालाप किया था, गन्ना मंत्री जी से मुलाकात की थी। आप शायद उससे अवगत नहीं हैं, इसलिए मैं आपको अवगत करा रहा हूँ।
नहीं नहीं, मुझे, मुझे पता है कि आपने, आप, आपने, मैं, मैं ऐसा भी कह रहा हूँ कि नवंबर इक्कीस में, नवंबर इक्कीस में जब विधानसभा के चुनाव नहीं हुए थे तब पर भी हरीश रावत जी ने पद यात्रा की थी गन्ना मिल के भुगतान के लिए,
नहीं, आप ऐसा कहते हैं, आप ऐसा बोल देते हैं, मेरे एक जानकारी नहीं, लेकिन विधायक बनने के बाद मैंने विधानसभा में भी बात की, मैंने विधानसभा में भी बात की। उसके बाद यहाँ पर किसान संगठन के सभी लोग हैं, हम सैनी जी को, इनके संगठन के लोगों को, अन्य किसानों को अपने क्षेत्र के लेकर मंत्री जी से समय लिया, मुलाकात की, तब भी बात करके आए। और लगातार इस मुद्दे पर मुझे कोई ये नहीं कह सकता कि मैंने किसी के धरने प्रदर्शन को देखकर कोई निर्णय लिया है। मैं किसानों के मुद्दे की बात पहले दिन से कर रहा हूं और आगे भी करता रहूंगा। जो राजनीति कर रहे हैं, जो नौटंकी बाज हैं, जिन लोगों ने Haridwar जनपद के किसानों को सिर्फ ठगा है, ठीक है, वो एक कहावत है ना, बहुत देर कर दी हजूर आते आते, तो
और, और आपने एक दिन जल्दी कर दी।
ऐसा है, जो जल्दी करते हैं वही कामयाब होते हैं, जो देरी लगाते हैं वो कामयाब नहीं होते।
अच्छा, एक सवाल, एक सवाल बसपा को लेकर के है कि बसपा के राजेंद्र चौधरी राजेंद्र सिंह, उन्होंने बसपा छोड़ दी है, अब वो आज बीजेपी ज्वाइन करने वाले हैं और ये भी कहा जा रहा है कि आपकी पार्टी के जो दो विधायक हैं वो भी आपसे उतने खुश नज़र नहीं आ रहे हैं, आपके कार्यक्रमों में नज़र नहीं आए। आपके कार्यक्रम का मतलब मैं बसपा के कार्यक्रमों, कार्यक्रमों की बात कर रहा हूँ।
देखिए, पहली बात तो ये है कि बसपा के विधायक बसपा के कार्यक्रम में नहीं शामिल हो रहे, इसके संबंध में बसपा आपको बताएगी।
नहीं तो बसपा के नेता भी हैं पीछे सर, ये भी, ये भी है पीछे, तो ये, ये, ये भी
मैंने आपसे क्या कहा, तो वही सवाल वही वही बताएंगे। अब दूसरा सवाल आपने मुझसे किया, क्या था आपका सवाल?
कि आपके मतलब ज्वाइन करने के बाद, सोनिया शर्मा जी के ज्वाइन करने के बाद,
आपका सवाल दूसरा था, इस सवाल का तो मैंने जवाब दे दिया।
तो मैं चौधरी राजेंद्र सिंह ने छोड़, छोड़ दी है और वो बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं, जबकि आपके साथ वो नजर आ रहे थे।
देखिए, भाजपा एक समुद्र है, उस समंदर में पता नहीं कितनी नदियाँ गिरती हैं लेकिन विलुप्त हो जाती हैं। अब जिन्हें अपनी आइडेंटिटी, अपनी पहचान गुम करनी है वो जाएं और शामिल हो जाएं, क्या फ़र्क पड़ता है।
नहीं तो ऐसा ऐसा तो नहीं है कि कहीं कि भाई आप, आप मतलब आपकी मिसेज के बीएसपी में आने के बाद कहीं ये पार्टी में विघटन हो रहा हो, लोग संतुष्ट नहीं हो पा रहे हों, आप वो मैनेज नहीं कर पा रही हो, जिस वजह से पार्टी के जो नेता हैं वो छोड़ करके जा रहे हैं।
ये ये काम उनका मैनेज करने का नहीं है, ये काम पार्टी संगठन का मैनेज करने का है। प्रभारी को मैनेज करना चाहिए, प्रदेश अध्यक्ष जी को मैनेज करना चाहिए। लेकिन मैं फिर आपसे कह रहा हूँ, ये भगदड़ जो होती हैं ये अक्सर चुनाव से पहले मच मचती है और बहुत सारी बातें हैं जो गाए बगाए छुप के निकल कर आ रही हैं कि शायद कुछ जांचें थी या कुछ ऐसे मसले थे जिन पर कोई बड़ी कार्रवाई होने वाली थी। तो ये तो कल्चर है, जब किसी की कमर तोड़नी हो उसके खिलाफ जांच खोल दो, उसके खिलाफ मुहिम चला दो, तो आप भी जानते हो क्या होता है।
फिर पार्टियां बदल जाती हैं। सुबोध राकेश जी बताएंगे कि आखिर कारण क्या है, कारण क्या है कि ऐसा आपको नहीं लगता कि पार्टी में विघटन हो रहा है या पार्टी के लोग संगठन के लोग संभाल नहीं पा रहे हैं, क्या कहेंगे आप?
देखिए, अभी जैसे हमारे बड़े भाई उमेश जी ने कहा है कि चुनाव जब आता है तो इस तरह की प्रक्रिया कोई नई बात नहीं है। कुछ लोग इधर कुछ लोग उधर, ये व्यवस्था पहले से चली आ रही है और चल रही है और हमेशा चलती
लेकिन मेरा सवाल यह है कि क्या उमेश कुमार जी बीएसपी, चूंकि उनकी वाइफ ने बीएसपी ज्वाइन किया, ज्वाइन ज्वाइन करने के बाद क्या वास्तव में संगठन को मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं, व्यवस्थित नहीं कर पा रहे हैं कि पार्टी के नेता भाग रहे हैं?
देखिए, पहली बात तो
जब वो जब वो साथ में होते तो फायदा ही होता, वोट मिलते, एक्स्ट्रा वोट मिलते, क्या दिक्कत है?
नहीं, पहली बात तो ये है, उमेश जी ने अभी बहुजन समाज पार्टी ज्वाइन नहीं की है, उनकी धर्मपत्नी इस पार्टी में हमारी आई है। और अगर इस तरह की बात है, मैं जहाँ तक मैं समझता हूँ, वो चाहे भारतीय जनता पार्टी हो चाहे कांग्रेस हो और हमारी पार्टी बीएसपी हो, होता है ऐसा, ऐसी कोई ये कोई नई बात नहीं हुई है कि ऐसे समय में
लेकिन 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 जब लोकसभा का चुनाव हो, विधायक नाराज होने लगे तो आपको छोटी बात लगती है? अरे आपके पास दो ही सीट बची, दो ही सीट है पूरे Haridwar में, और दो ही सीट के जो नेता हैं, दो दो नेता, वो खुद नाराज होते चले जा रहे हैं।
देखिए देखिए देखिए, अभी ये बात पार्टी के पटल पर नहीं आई है, जो आप लोग मीडिया के माध्यम से आ रही है, अभी नहीं आई है, अभी नहीं आई है।
पार्टी के पटल पर तो आ चुकी है, लोगों को तो पता होगा। आपको ये समझ में नहीं आया कि आपको मतलब ये पार्टी के नेताओं को ये बात समझ में नहीं आई कि भाई जो दो विधायक हैं वो नजर ही नहीं आ रहे हैं?
आप सवाल ज़्यादा करते हैं, जवाब कम लेते हैं।
अच्छा, आप पूरा जवाब दीजिए आप।
<laughs> मेरा मतलब कहने का है, ये पटल पे जब जाएगी, आदरणीय बहन जी हमारी हर चीज़ पर नज़र रखती है। बहुजन समाज पार्टी के जो चीफ हैं हमारी आदरणीय बहन जी मायावती जी, वहाँ उनके व्यवस्था में जब ये बात जाएगी, उनकी नॉलेज में बात जाएगी, तो निश्चित रूप से मैं कहना चाहता हूँ संगठन का सिस्टम सुधरेगा। और हमारे सम्मानित विधायक बहुजन समाज पार्टी के अगर कहीं नाराज़ हैं, कोई किसी भी व्यवस्था से वो नाराज़ हैं, उसको ठीक किया जाएगा, सिस्टम को ठीक किया जाएगा। और आने वाले समय में जैसे ही आपका चुनाव की प्रक्रिया शुरू होगी, बहुजन समाज पार्टी संगठन खड़ा होगा, तो आपको हमारे दोनों सम्मानित विधायक संगठन के साथ खड़े दिखाई देंगे।
व्यवस्था जो मैं कह रहा हूँ जिस व्यवस्था के अंतर्गत जो है जो जाएंगे आएंगे वो बात की बात है, मगर उसी व्यवस्था का एक पॉइंट मैं बता दे रहा हूँ, एक, एक कारण बता सकता हूँ मैं कि ऐसा भी कहा जा रहा है कि इमरान मसूद जी चूँकि यहाँ पर आ रहे हैं तो जो दो नेता हैं, एक अंसारी जी हैं, दूसरी तरफ शहजाद जी हैं, ये दोनों नेता कह रहे हैं कि भाई अगर बाहर बाहर का कोई आकर के यहाँ पर आकर के इस तरीके से कैप्चर करने की कोशिश करेगा तो ये हो नहीं पाएगा। ऐसा भी एक ऐसा भी लोग मान रहे हैं।
देखिए, मैं आपको बता दूं और क्लियर कर दूं, इमरान भाई पार्टी ने उनको एक जिम्मेदारी दी है Uttarakhand में व्यवस्था को पार्टी की मजबूत करने के लिए। वो यहाँ पर कोई कैप्चर करने नहीं आए हैं, वो अपने क्षेत्र की राजनीति कर रहे हैं। वो लोग सांसद का चुनाव लड़ेंगे सहारनपुर सीट से, तो इसलिए अगर इस तरह का भी कोई दिमाग में किसी व्यक्ति के हो तो वो भी गलतफहमी दूर कर ले। यहाँ पर कोई कैप्चरिंग उनके माध्यम से नहीं हो रही।
लेकिन लेकिन ये सोचने वाली बात तो है ना, ये सोचने वाली बात तो है ना कि विधायक जो है भाई बसपा के दो विधायक साथ ही नहीं आ रहे हैं,
ये बात आपकी ठीक है, जैसे बाहर के व्यक्ति, ऐसी कोई पार्टी आप बताइए मुझे जो प्रभारी के रूप में बाहर के लोग नहीं आते हैं, चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो चाहे वो भारतीय जनता पार्टी हो।
बाहर प्रभारी के रूप में कांग्रेस पा, पा,
आप देखिए जितने भी प्रभारी हैं सब लोग बाहर के क्षेत्र के हैं, तो यहाँ भी बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी भी उसी प्रकार से प्रभारी को बाहर से आदरणीय बहन जी के माध्यम से भेजा जाता है। तो ये प्रक्रिया है, वो व्यवस्था सब पार्टियों में ये चल रही है, यहाँ कोई नई बात नहीं है।
नहीं, लेकिन वहाँ पर इतने विधायक होते हैं कि एक दो नहीं आए तो पता चल जाता है चलो एक दो नहीं आए। यहाँ तो यहाँ तो ये कि जो है वही नहीं आ रहे हैं।
आएंगे। आप, आप मुझे एक बात, आप मुझे एक बात बताइए, अब तक बहुजन समाज पार्टी के संगठन के कार्यक्रम संगठन के नहीं हुए, संगठन के कार्यक्रम व्यक्तिगत कार्यक्रम थे।
दो कार्यक्रम वो व्यक्तिगत है, व्यक्तिगत कार्यक्रम, यानी कि मैं यानी कि मैं ये मान लूँ कि सोनिया जी के कार्यक्रम में विधायक नहीं आएंगे।
नहीं नहीं, ये नहीं कह रहा हूं मैं, आए नहीं वो कारण क्या है उस बात को उसकी उनसे चर्चा की जाएगी, उनकी जो नाराजगी उसको दूर की जाएगी और संगठन के माध्यम से हमारे प्रभारी जी हैं, हमारे प्रदेश अध्यक्ष हैं, हमारे और अन्य जो सम्मानित नेता हैं, उनके माध्यम से इस बात को जो भी कहीं ना कहीं आपस में समस्या है उसको दूर करने का प्रयास किया जाएगा। और निश्चित रूप से मैं पूरी तरह आश्वस्त हूँ कि आने वाले बहुत जल्द आने वाले समय में आपको हमारे दोनों सम्मानित विधायक बहुजन समाज पार्टी के मंच पर संगठन के साथ दिखाई देंगे।
एक थोड़ा सा पॉलिटिकल अलग तरीके से सवाल कर, कर लेता हूं मैं। इस समय आज आप बसपा में हैं, जब आप बीजेपी में थे तो त्रिवेंद्र सिंह रावत मुख्यमंत्री थे और माना यह जाता है कि नज़दीकियां आपकी अच्छी रही हैं, और अब यह माना जा रहा है कि त्रिवेंद्र सिंह रावत शायद पुनः एंट्री कर रहे हैं, जिस तरीके से आज का उनका प्रेस कॉन्फ्रेंस था और लोगों से मिल रहे हैं, तो इस तरीके से कैसे न्याय करेंगे, कहाँ खड़े रहेंगे आप?
देखिए, हम पार्टी के साथ हूँ, अपने संगठन के साथ हूँ। त्रिवेंद्र रावत जी जो अतीत,
तरीके से जिस तरीके से उमेश कुमार जी ये कहते हैं कि मैं दोस्ती निभाऊंगा, मित्रता निभाऊंगा, मित्रता भी निभाते हैं और राजनीति भी करते हैं, तो आप क्या करेंगे?
उस सवाल का जवाब तो वो देंगे, लेकिन मैं संगठन का आदमी हूँ, मैं बहुजन समाज पार्टी का सच्चा सिपाही हूँ और आने वाले समय में भी जो भी प्रत्याशी आदरणीय बहन जी के माध्यम से लोकसभा प्रत्याशी आएगा उसके साथ खड़ा होकर कंधे से कंधा मिलाकर पार्टी का काम करने का काम करेंगे।
चलिए तो दोस्तों ये अब और लोगों से भी जानने जानने वाली चीज़ें हैं। तो भैया ये नेता हैं और नेता अपनी बात कहते रहेंगे, the Newswala network उन नेताओं की बात आपको बताता रहेगा, लेकिन जो और भी जो पहलू हो सकते हैं उन पहलुओं से भी हम आपको अवगत कराते रहेंगे, क्योंकि जब तक आप अलग-अलग पहलुओं से अवगत नहीं होंगे तब तक आप राजनीतिक व्यवस्था को समझ नहीं पाएंगे। तो उन राजनीतिक व्यवस्थाओं को समझिए, उन स्थितियों परिस्थितियों को समझिए, आखिर कारण क्या है कि कुछ समय पहले नौ तारीख को मैंने साफ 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 तौर पर बोला, नौ तारीख को एक, एक धरना प्रदर्शन होना है हरीश रावत जी का। आज आठ तारीख को विधायक उमेश कुमार जी ने धरना दे दिया, उन्होंने कागज भी ले लिया, कागज में भी कह दिया कि तकरीबन सत्तर पचहत्तर करोड़ के आसपास का जो भुगतान है वो इसी माध्यम से होगा। तो अब हरीश रावत जी करेंगे क्या? वही जो मैंने सवाल किया था, फ्लॉप नहीं या फ्लॉप नहीं होगा, लेकिन सोचने वाली बात है कि आखिर हरीश रावत जी अब आकर के अब क्या बोलेंगे और ये गन्ना मिल के जो पदाधिकारी हैं अब वो क्या बोलेंगे? अब क्या वो नई स्लिप पकड़ाएंगे हरीश रावत जी को? अब नया पकड़ाएंगे या पुराना वाला ही चिपकाएंगे? जो कुछ भी होगा आप यहीं पर देखेंगे। बने रहिए और देखते रहिए the Newswala network.